हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे gyan4u YouTube channel पर। दोस्तों आज आप लोगों को एक बहुत बड़ी खुशखबरी बताने वाला हूं। ये रिक्वायरमेंट जो निकल के आई है झारखंड सरकार की तरफ से निकल के आई है। इसमें रोजगार मेला जो है, रोजगार मेला के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों झारखंड की तरफ से एक रोजगार मेला लगाया जा रहा है, तो इसका डिटेल देखते हैं हम लोग कहाँ से या और कहाँ पे ये रोजगार मेला लगने वाला है, कैसे इसको कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं और कैसे इसको अटेंड करना है। चलिए इसके बारे में देखते हैं दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं चलता हूँ, इसका लिंक डालते हैं गूगल पे और Official website पे चलते हैं, वहाँ से हम लोग डाउनलोड करते हैं और देखते हैं क्या डिटेल निकाल के आया है। सबसे पहले जैसे इसका Official website क्या है, आप लोग भी खुद से टाइप करके इसका डिटेल जान सकते हैं। झारखंड गूगल पे टाइप करिए झारखंड रोजगार, बस गूगल पे झारखंड रोजगार करके टाइप इंटर कर दीजिए। उसके बाद देखिए पहला वाला एक लिंक आएगा www.jharkhandrojgar.nic.in, ये इसका ऑफिशियल लिंक है। यहाँ पे जैसे हम लोग क्लिक करेंगे इसका पोर्टल पे आ जाएंगे, पोर्टल ओपन हो जाएगा सामने पे, इसका होम पेज सामने पे दिखाई देगा। ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है झारखंड का, जो रोजगार जितने भी मेला लगते हैं सभी यहीं पे शो हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए ये एक दिखाई दे रहा है भर्ती कैंप रांची, डेटेड 21 और 22 तारीख 2019 को ये कैंप लगने वाला है। तो यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे तो एक PDF download हो जाता है। इस PDF को मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड करके हम लोग डिटेल में थोड़ा देख लेते हैं ये रोजगार मेला कब और कहाँ लगने वाला है। ये डाउनलोड हो रहा है, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन कर लेंगे तो पूरा डिटेल हम लोग को पता चल जाएगा। ये देखिए झारखंड सरकार की तरफ से श्रम नियोजन शैक्षणिक विभाग और प्रादेशिक नियोजन रांची भर्ती केंद्र संबंधी सूचना जो दिया गया है, देखिए ये कहाँ दिया गया है, सब model career centre circular road Ranchi के कार्यालय परिषद में दिनांक 21/2/2019 और 22/2/2019 को भर्ती कैंप का आयोजन किया जाना है। तो ये मिस बिल्कुल भी ना करें दोस्तों, आप लोग एक बार ट्राई कर लीजिए। ये डेट जो मैंने बता दिया है 21 तारीख और 22 तारीख को दिया गया है। 21 तारीख को कौन कौन सबका होगा और 22 तारीख को किसका होगा, हम लोग इस पर देख लेते हैं। इस टेबल पे मेंशन किया गया है। पहला वाला टेबल ये दिया गया है, देखिए 21 फरवरी 2019 के लिए दिया गया है। आप लोग 21 फरवरी में अगर अटेंड करना चाहते हैं तो कैसे कैंडिडेट इसको कर सकते हैं अटेंड। देखिए ये सीरियल नंबर दिया गया है, ये एम्प्लॉयर्स का नाम जो दिया गया है क्या, इंडिया Yamaha Motors private limited अच्छी कंपनी है, बहुत रिपोर्टेड कंपनी है दोस्तों इंडिया यामाहा। यहाँ पे आप लोगों को जॉब मिल सकती है। डायरेक्ट पोस्ट किया क्या दिया है देखिए, फिटर का, वेल्डर का, ऑटोमोबाइल का दिया गया है, मैकेनिस्ट के लिए दिया गया है और कारपेंटर के लिए दिया गया है। इसमें क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए, सबके लिए क्वालिफिकेशन इसमें ITI मांगा गया है। एज लिमिट कितनी होनी चाहिए, 18 से 24, सबके लिए 18 से 24 ही मांगा गया है एज लिमिट। तो 18 से 24 के बीच अगर आप लोगों का एज है और ITI complete कर चुके हैं, ये मेंशन जो किया गया है इस ब्रांच में से, तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं डायरेक्ट। इसका इंटरव्यू में अटेंड हो सकते हैं। जिसके पोस्ट दिया गया है देखिए, फिटर वाले के लिए दिया गया है 50, फिटर वाले ITI candidate जितने भी है इसके लिए 50 दिया गया है। वेल्डर के लिए 100 दिया गया है, 100 दिया गया है। ऑटोमोबाइल के लिए 20 दिया गया है, केमिस्ट के लिए और कारपेंटर के लिए 60 दिया गया है। तो सबके लिए जो सैलरी रेंज दी गई है सेम दी गई है, 12,150 पर मंथ, ये सैलरी रेंज मेंशन किया गया है। लिखित परीक्षा के उपरांत उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थी का साक्षात्कार लिया जाएगा। और ये जो जॉब लोकेशन रहेगा नोएडा दिया गया है। नोएडा में आप लोग India Yamaha Motors private limited में अगर जॉब करना चाहते हैं ITI वाले कैंडिडेट, बहुत अच्छा मौका है दोस्तों, इसको ज़रूर अटेंड करें। ये 21 तारीख जो दिया गया है देखिए, 21 तारीख को इसका रैली होगा भर्ती कैंप। फिर 22 नंबर पे चलते हैं। 22 नंबर पे देखिए इसके लिए क्या है, 22 तारीख को कौन सबके लिए होगा, जिसमें टेबल में दिया गया है सेम कंपनी वही रहेगी, Yamaha India Yamaha Motors limited. इसमें क्वालिफिकेशन आप लोगों की 10th+2 only मांगा गया है। इसकी एज लिमिट भी सेम है 18 से 24। टोटल इसमें जो वैकेंसी निकल के आई है 70 है। इसकी जो सैलरी रेंज है सेम है, पहला वाला जो मैंने बताया वो सबके साथ सेम ही है 12,150। और इसका सेम अप एबव दिया गया है, ये भी नोएडा में ही लोकेट किया गया है। योग्य एवं इच्छुक उम्मीदवार जो पूर्व से निबंधित नहीं है वे अपने निकटतम परियोजनालय में अथवा ये जो वेबसाइट दिया गया है www.jharkhandrojgar.nic.in या फिर www.ncs.gov.in पर अपना निबंधित कराते हुए उपरोक्त भर्ती कैंप में नियोजित या नियोजक के प्रतिनिधि के समक्ष अपने सभी मूल प्रमाण पत्रों एवं उसकी एक छायाप्रति तथा बायोडाटा यानी कि रिज्यूमे 2 कॉपी के साथ लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार हेतु उपस्थित हों। ये जो डेट बताया गया है इस डेट में आप लोग ये सब रजिस्टर्ड करके आप लोग यहाँ पे अटेंड हो सकते हैं। परीक्षा एवं साक्षात्कार सुबह 10 बजे से 2 बजे तक होगी बोल के दिया गया है। जो उम्मीदवार पूर्व से यानी कि पहले से निबंधित हैं उन्हें पुनः निबंधित कराने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे आप लोगों को रजिस्टर करना पड़ेगा बोल के दिया गया है, चूँकि रिक्त निजी क्षेत्र की है। उसके नीचे फिर देखते हैं, नीचे अतः चयन प्रक्रिया के नियोजनालय का किसी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं होगा। तो ये इसका PDF था, PDF बस इतना ही था। यहाँ पे डिटेल दिया गया है। 21 तारीख और 22 तारीख को रैली होगी। 21 तारीख को जो दिया गया है ITI qualified वाले कैंडिडेट के लिए और 22 तारीख को जो दिया गया है 10th plus 2 वाले कैंडिडेट इसको अटेंड कर सकते हैं। तो जो वेबसाइट मैंने बताया, यहाँ दोनों वेबसाइट दिया गया है। देखिए ये एक झारखंड रोजगार nic.in, ये एक वेबसाइट है, इसका लिंक है, या और ये एक लिंक दिया गया है ncs.gov.in। यहाँ पे रजिस्टर करके आप लोग यहाँ पे अटेंड हो सकते हैं इस रैली में। तो इस वीडियो में बस इतना ही था दोस्तों। इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल घंटी को भी दबा दें, जिससे आप लोगों को नोटिफिकेशन टाइम टाइम पे सबसे पहले मिलती रहेगी दोस्तों। Thank you.